हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे Sex Determination in Humans। तो इंसान के अंदर जो Sex Determination का जो पैटर्न पाया जाता है और किस तरह से Sex Determination होती है इंसान के अंदर, इसको डिस्कस करेंगे। साथ में कुछ बाकी के जो भी पैटर्न्स हैं Sex Determination के, जैसे कि आपके पास X, X O X X type आ जाता है और दूसरा आपके पास Z Z Z W type जो है ये आ जाता है। तो ये कुछ Sex Determination के पैटर्न डिफरेंट ऑर्गेनिज्म के अंदर देखने को मिलते हैं, इनको भी आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। Sex Determination हमने जैसे पिछली वीडियो में स्टार्ट किया कि Sex Determination एक ख़ास टाइप का पैटर्न होता है या कुछ ऐसी जेनेटिक इंफॉर्मेशन होती है किसी भी इंसान के अंदर, किसी भी स्पीशी के अंदर, जिससे हम उसके अंदर मेल या फीमेल को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उसको डिटरमाइन कर सकते हैं। तो उसका जेंडर हम उसके जेनेटिक बेसिस पर डिटरमाइन कर सकते हैं, इसे हम कहते हैं Sex Determination। इस तरह से हमारे पास जैसे हमने ड्रोसोफिला के अंदर देखा कि उसके अंदर अगर दो क्रोमोसोम सेक्स क्रोमोसोम के अंदर दोनों एक्स क्रोमोसोम हैं तो फिर वो क्या होगा, वो फी-, फीमेल होगी, जबकि यहाँ पर एक्स और वाई क्रोमोसोम अगर मौजूद होंगे तो वो मेल होता है। तो ये ड्रोसोफिला के अंदर इस तरह का इस, इस पैटर्न को हम एक्स एक्स और एक्स वाई पैटर्न कहते हैं। तो ये Sex Determination का ये पैटर्न ड्रोसोफिला के अंदर पाया जाता है। अब ह्यूमन के अंदर अगर बात करें कि इस ह्यूमन के अंदर, इंसान के अंदर कौन सा पैटर्न पाया जाता है Sex Determination का, तो उसको हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। ह्यूमन के अंदर वही पैटर्न Sex Determination का पाया जाता है जो कि ड्रोसोफिला के अंदर पाया जाता है, यानी कि same X X X Y type जो है ये Sex Determination का इंसान के अंदर भी मौजूद है जो कि ड्रो-, ड्रोसोफिला के अंदर मौजूद है। इसके अंदर थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है, लेकिन इंसान के अंदर हम कह सकते हैं कि X X X Y type ही होता है। तो हम इसको डिस्कस करते हैं। अ, इसका मतलब क्या है और इसके क्रोमोसोमल बेसिस जो है उसको हम डिस्कस करते हैं। Human being and, uh, majority of animals in case of same as Drosophila, यानी कि इंसान और बाकी के मेजॉरिटी ऑफ मैमल्स जो भी हैं उनके अंदर ड्रोसोफिला के जैसा ही same to same sex pattern पाया जाता है। जैसे कि difference in male and female is not one whole chromosome as grasshopper. अगर आप ग्रास हॉपर के अंदर देखेंगे, ग्रास हॉपर एक, अ, इंसेक्ट होता है, तो इसके अंदर आप, अगर आप देखेंगे तो इसके अंदर मेल और फीमेल के बीच में एक पूरे क्रोमोसोम का डिफरेंस होता है, यानी कि मेल के अंदर और फीमेल के अंदर, अ, जो है एक क्रोमोसोमल डिफरेंस होता है। मेल के अंदर एक क्रोमोसोम कम होता है जबकि फीमेल के अंदर उससे एक क्रोमोसोम ज़्यादा होता है। अगर फीमेल के अंदर टू एन होगा तो मेल के अंदर टू एन माइनस वन होगा, तो इस तरह से एक क्रोमोसोम कम होगा मेल के अंदर। तो ये पैटर्न जो है ये किसके अंदर पाया जाता है, ये पैटर्न ग्रास हॉपर के अंदर पाया जाता है। इसी तरह से इंसान के अंदर ग्रास हॉपर की तरह एक पूरा क्रोमोसोम कम नहीं होता, बल्कि एक क्रोमोसोम का जो शेप है वो सिर्फ चेंज होता है। Shape of one chromosome in one sex, एक सेक्स के अंदर एक क्रोमोसोम का शेप जो है वो डिफरेंट होता है। तो अगर आप मे, मे, मेल के अंदर देखेंगे तो मेल के अंदर जो दो क्रोमोसोम पाए जाएंगे सेक्स क्रोमोसोम, वो क्या होंगे, एक्स और वाई, जबकि फीमेल के अंदर जो दो क्रोमोसोम होंगे वो क्या होंगे, एक्स और एक्स। तो ये एक्स जो है ये एक्चुअली साइज़ में बड़ा होता है और ये इनकी जो शेप होती है वो भी वहाँ पर रॉड शेप जैसे आपने देखी, तो ऐसे आपके पास सेम शेप मौजूद होती है। जबकि आप वाई को देखेंगे तो वो थोड़ा सा बेंट शेप जो है वो कुछ इस तरह से वो क्रोमोसोम मौजूद होता है। तो इसको हम आगे इसकी शेप देखेंगे। वाई क्रोमोसोम सिर्फ मेल के अंदर होता है, जबकि दोनों एक्स क्रोमोसोम वो फीमेल के अंदर होते हैं और इनका एक एक एक्स जो है वो मेल के अंदर भी एक्स क्रोमोसोम मौजूद होता है। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या है, फीमेल के अंदर दोनों होमोलोगस पेयर है सेक्स क्रोमोसोम का, जबकि मेल के अंदर ये हेटेरोलोगस पेयर मौजूद है। तो हम आगे चलते हैं अब। In man each cell either somatic or germ cell has 46 chromosome. तो ये आपको पता है इंसान के अंदर 46 क्रोमोसोम होते हैं सोमेटिक सेल के अंदर, यानी कि डिप्लॉयड सेल के अंदर या जर्म सेल के अंदर। जर्म सेल भी आपको पता है डिप्लॉयड सेल होता है जो कि डिवाइड होके हमारे गैमीट्स बनाता है, और गैमीट वही सेल हैं जो कि हैप्लॉयड होते हैं। तो इसको इंसान का जो टू एन नंबर है वो कितना है, 46 है। तो ऑफ which 44 जो है वो क्या है, अब इस 46 के अंदर 44 जो है वो क्या है, वो ऑटोसोम्स हैं, क्योंकि वो बोथ सेक्सेस के अंदर, दोनों सेक्स के अंदर सेम होंगे। ऑटोसोम वो क्रोमोसोम होते हैं जो कि मेल के अंदर भी सेम होंगे और फीमेल के अंदर भी सेम होंगे, उनके अंदर कोई डिफरेंस पाया नहीं जाएगा। जबकि सेक्स क्रोमोसोम वो क्रोमोसोम होते हैं जो कि मेल और फीमेल के अंदर डिफरेंट होते हैं और उनको हम उसी तरह से जो है डिटरमाइन कर सकते हैं सेक्स को। जो पैटर्न एक मेल के अंदर होगा वो फीमेल के अंदर नहीं होगा और जो फीमेल के अंदर होगा वो मेल के अंदर नहीं होगा। तो इसी तरह से हम सेक्स को डिटरमाइन करते हैं। तो ट्वेंटी थर्ड जो पेयर है, यानी कि ट्वेंटी टू पेयर्स वो ऑटोसोम्स हैं। 46 में से कितने पेयर बन रहे हैं, 23। तो इसमें 22 ऑटोसोम्स हैं और एक पेयर जो है वो क्या है, वो सेक्स क्रोमोसोम है, जिसे हम कहते हैं ट्वेंटी थर्ड पेयर। एक्चुअली ये ट्वेंटी थर्ड पेयर हम इनकी साइज़ के हिसाब से कह रहे हैं। तो ये जो क्रोमोसोम को हम रखते हैं ये इनकी साइज़ के हिसाब से इनको नंबरिंग के अंदर रखते हैं। सबसे बड़ा क्रोमोसोम पहले आएगा, उसके बाद उससे छोटा, उससे छोटा। तो ऐसे छोटे-छोटे क्रोमोसोम जो साइज़ में कम होंगे उनको हम रखते हैं। और हमेशा इस कैरियोटाइप में, इंसान के कैरियोटाइप में जो सेक्स क्रोमोसोम होता है उसको हम लास्ट में पुट करते हैं, चाहे वो थोड़ा साइज़ में बड़ा भी हो लेकिन उसको हम लास्ट में ही पुट करते हैं। तो ये कैरियोटाइप के अंदर हम हमेशा ऐसा ही लिखते हैं, इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। तो अब ट्वेंटी थर्ड जो क्रोमोसोम है इंसान के अंदर, तो उसमें क्या है कि differ in shape, one of the two chromosome is like sex chromosome, यानी कि इनमें जो दो पेयर हैं, एक फीमेल के अंदर, वो फीमेल के अंदर क्या है, ट्वेंटी थर्ड पेयर वो सेम है, जबकि मेल के अंदर उसके अंदर एक जो है क्रोमोसोम वो डिफरेंट है। One of the two chromosome is like sex chromosome of the female but the second is much smaller than the other. यानी कि इंसान के अंदर जो एक क्रोमोसोम है, इंसान का जो क्रोमोसोमल पेयर है, सेक्स क्रोमोसोम है, वो क्या है, आ, उसके अंदर पहले तो फीमेल के अंदर अगर आप देखें तो फीमेल के अंदर वो दोनों होमोलोगस हैं, यानी कि सेक्स क्रोमोसोम वो दोनों एक जैसे ही दिखते हैं। जबकि मेल के अंदर अगर आप देखेंगे तो उस उनमें से एक क्रोमोसोम जो है वो सेक्स क्रोमोसोम के जैसा है, जबकि दूसरा पेयर है वो बहुत छोटा है और वो यानी कि ये दो आपस में होमोलोगस नहीं है बल्कि हेटेरोलोगस है। तो यहाँ पर एक ही पेयर इंसान के अंदर पाया जाता है जो कि होमोलोगस नहीं है और वो है sex chromosomal pair in male. Female के अंदर फिर भी वो क्या है, होमोलोगस है। तो इसको एक हम इलस्ट्रेशन से देखेंगे। तो इंसान का ये जो है कैरियोटाइप आपको यहाँ पे दिख रहा है, इसमें सबसे पहला जो क्रोमोसोम है वो सबसे लंबा क्रोमोसोम और उसके बाद साइज़ के हिसाब से इन क्रोमोसोम को यहाँ पर कैरियोटाइप के अंदर हम रखते हैं। अब ये 22 पेयर्स जो हैं ये सारे ऑटोसोम्स कहलाते हैं और ये ऑटोसोम्स जो है ये आपके पास मेल और फीमेल दोनों के अंदर सेम होते हैं, तो इसीलिए हम इन्हें ऑटोसोम्स कहते हैं। जबकि यहाँ पर जो ट्वेंटी थर्ड पेयर होगा वो डिफरेंट होगा दोनों सेक्सेस के अंदर। मेल के अंदर ये पेयर कुछ इस तरह का दिखेगा, जबकि फीमेल के अंदर ये पेयर इस तरह का होगा, और सॉरी मेल के अंदर ये होगा और फीमेल के अंदर ये होगा। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो फीमेल है उसके अंदर दोनों जो क्रोमोसोम है वो सेम है, इस क्रोमोसोम को हम कहते हैं एक्स क्रोमोसोम, और मेल के अंदर भी ऐसा ही एक एक्स क्रोमोसोम मौजूद है, जबकि दूसरा क्रोमोसोम वो बहुत छोटा है मेल के अंदर और इस क्रोमोसोम को हम कहते हैं वाई क्रोमोसोम। तो यहाँ पर आप देखें कि ये दोनों सेम पेयर है, यानी कि ये होमोलोगस पेयर है फीमेल के अंदर, जबकि मेल के अंदर ये सेम हेटेरोलोगस पेयर मौजूद है और इसमें ये जो छोटा सा वाई क्रोमोसोम है ये इंडिकेट कर रहा है मेलनेस को। इसमें हम डिटरमाइन कर सकते हैं जिसके पास भी ये वाई क्रोमोसोम मौजूद होगा हम कहेंगे कि वो एक्चुअली मेल है। अब यहाँ पर टोटल जो भी चार क्रोमोसोम जो कि सेक्स क्रोमोसोम हैं, दो मेल के अंदर और दो फीमेल के अंदर, तो इनके अंदर अगर आप देखेंगे तो ट्वेंटी थर्ड पेयर फीमेल का और एक जो है वो मेल का क्रोमोसोम, ये तीन क्रोमोसोम आपस में सेम हैं। इन क्रोमोसोम को हम एक्स क्रोमोसोम कहते हैं, क्योंकि ये एक्स क्रोमोसोम जो है ये एक्चुअली यहाँ पर दोनों फीमेल के अंदर भी एक्स एक्स क्रोमोसोम है, जबकि मेल के अंदर एक एक्स क्रोमोसोम है, और ये तीन जो क्रोमोसोम है ये क्या है, सेम है, जबकि एक क्रोमोसोम सबसे छोटा क्रोमोसोम जो कि वाई क्रोमोसोम कहलाता है उसको हमने अलग एक नाम दिया है वाई क्रोमोसोम। ठीक है, तो which are similar in दोनों में सिमिलर कौन सा है क्रोमोसोम, वो कौन सा क्रोमोसोम है जो मेल के अंदर भी है और फीमेल के अंदर भी है, तो वो एक्चुअली एक्स क्रोमोसोम है। जबकि वो कौन सा पेयर है जो सिर्फ मेल के अंदर है, वो कौन सा क्रोमोसोम है जो सिर्फ मेल के अंदर है, वो आपके पास है वाई क्रोमोसोम। तो इस तरह से आपके जो एम सी क्यूज़ हैं वो इस तरह से कुछ बन सकते हैं।
अब आप यहाँ पे देखें कि ये आपके पास वाई क्रोमोसोम सिर्फ मेल के अंदर मौजूद है, तो human female possess 44 plus X X chromosome, जबकि मेल के अंदर क्या होगा 44 प्लस एक्स वाई क्रोमोसोम। तो ये आपके पास 44 प्लस एक्स वाई जो है ये शो कर रहा है। अब इसमें 44 क्या है, ये ऑटोसोम्स हैं, क्योंकि 22 पेयर ऑटोसोम्स के टोटल क्रोमोसोम कितने होंगे, 44 क्रोमोसोम होंगे। और यहाँ पर जो सेक्स क्रोमोसोम के अंदर है वो मेल के अंदर क्या है, एक्स वाई है, जबकि फीमेल के अंदर यहाँ पर एक्स एक्स है। तो हम कहेंगे कि फीमेल के अंदर यहाँ पर कितने क्रोमोसोम है, 44 ऑटोसोम्स हैं प्लस एक्स एक्स क्रोमोसोम, ये आपके पास सेक्स क्रोमोसोम के अंदर इसके पास एक्स एक्स क्रोमोसोम है, जबकि यहाँ पर 44 ऑटोसोम्स मेल के अंदर हैं और साथ में एक्स वाई क्रोमोसोम। यहाँ पर सिर्फ एक वाई का डिफरेंस है मेल और फीमेल के अंदर। तो ये आपने यहाँ पर देखा। अब ये आपके पास ह्यूमन का कैरियोटाइप दिख रहा है, जिसमें आपको यहाँ पर देखें कि ये मेल का कैरियोटाइप है जबकि ये है फीमेल का कैरियोटाइप। कैरियोटाइप हम कहते हैं complete chromosomal map of the species या तो अब देखें ये मेल है, मेल के अंदर क्या है कि यहाँ पर ये लास्ट वाला पेयर इसके अंदर एक एक्स है और एक छोटा सा वाई क्रोमोसोम आपको दिख रहा है, जबकि आप यहाँ पर फीमेल के अंदर देखेंगे तो दोनों एक्स क्रोमोसोम है। तो ये सेम वही बात है जो हमने देखी ऊपर। अब यहाँ पर सेक्स जो है वो किस तरह से डिटरमाइन होगा, किस तरह से इनहेरिट होगा, उसको यहाँ पर देखें। Karyotype of human male and female, इसमें देखें कि क्या है, the above stated situation that male is heterogametic. अब यहाँ पर मेल जो होगा उसे हम कहते हैं हिट्रोगैमेटिक, जबकि फीमेल को हम कहते हैं होमोगैमेटिक। तो सेम ड्रोसोफिला के अंदर जैसे हमने देखा, हेट्रोगैमेटिक मतलब कि ऐसा इंडिविजुअल जो कि दो अलग अलग तरह के गैमीट्स प्रोड्यूस करता हो, और होमोगैमेटिक मतलब कि ऐसा इंडिविजुअल जो कि सारे सेम तरह के गैमीट्स प्रोड्यूस करता हो। तो यहाँ पर क्योंकि इस मेल के पास क्या है, एक्स और वाई क्रोमोसोम है, तो इसमें कभी एक्स क्रोमोसोम गैमीट के अंदर जाएगा, कभी वाई क्रोमोसोम गैमीट के अंदर जाएगा, तो दो अलग अलग तरह के गैमीट्स बनेंगे। जबकि फीमेल के अंदर क्या होगा कि यहाँ पर दोनों एक्स एक्स हैं, तो फिर कभी एक्स जाएगा कभी वाई जाएगा, सॉरी एक्स जाएगा, तो दोनों जितने भी गैमीट्स बनेंगे वो सारे सेम टाइप के, जिसके अंदर एक्स क्रोमोसोम होगा। तो ये होमोगैमेटिक है, यानी कि सारे सेम टाइप के टाइप के गैमीट्स प्रोड्यूस करता है, जबकि ये हेट्रोगैमेटिक है, यानी कि सारे डिफरेंट दो टाइप के गैमीट ये प्रोड्यूस करता है। तो अब हमेशा जो हेट्रोगैमेटिक होता है उस पर ही डिपेंड करता है उसके इंडिविजुअल का सेक्स। यानी कि अगर यहाँ से ये आपके पास एक एग है जिसके पास क्या है, एक्स क्रोमोसोम ही होगा, एग के पास हमेशा फी, फीमेल के एग के अंदर एक्स क्रोमोसोम ही होगा, क्योंकि फीमेल के पास कभी भी वाई क्रोमोसोम नहीं होता। तो अगर आप यहाँ से कोई स्पर्म लेंगे और अगर वो स्पर्म वाई कंटेनिंग होगा जिसके पास वाई क्रोमोसोम होगा, तो फिर यहाँ पर क्या प्रोड्यूस होगा, एक्स वाई ये मेल प्रोड्यूस होगा। तो अगर यहाँ से कोई गेम जो स्पर्म है वो कौन सा आएगा, वो एक्स क्रोमोसोम वाला आएगा, तो दोनों एक्स क्रोमोसोम मिलके एक फीमेल प्रोड्यूस करेंगे, क्योंकि एक्स एक्स जो जीनोटाइप होता है वो फीमेल का होता है। तो इस तरह से सेक्स जो है वो डिटरमाइन होता है। और यहाँ पर आपके पास जो फीमेल है वो सारे जो भी एग प्रोड्यूस करेगी वो सिर्फ एक्स क्रोमोसोम कंटेनिंग होंगे, जबकि यहाँ पर मेल जो होगा वो उसके अंदर दो टाइप के गैमीट प्रोड्यूस होंगे, यानी कि दो टाइप के स्पर्म होंगे। कोई ऐसा स्पर्म होगा जिसके अंदर एक्स होगा, कोई ऐसा स्पर्म होगा जिसके अंदर वाई क्रोमोसोम मौजूद होगा। तो ये जो क्रॉस है ये हमने यहाँ पर परफॉर्म नहीं कर रहे, ये हम पिछली वीडियो में कर चुके हैं, तो वहाँ से अगर आप देखेंगे तो सेम वही पैटर्न यहाँ पर भी अप्लाई होगा। अब हम देखते हैं कुछ other types of sex determination, जैसे कि ग्रॉस होपर के अंदर ये Sex Determination का पैटर्न पाया जाता है और इसे हम कहते हैं X not X X type. तो अब यहाँ पर वही चीज़ है कि जो एक्स एक्स है ये क्या होगी, यहाँ पर फीमेल है, जबकि एक्स ज़ीरो या फिर एक्स not वाला जो है ये क्या है, ये आपके पास मेल है। तो अब यहाँ पर सेम कंडीशन होगी कि, कि यहाँ पर जो एक्स नॉट वाला है या एक्स ज़ीरो वाला है, इस इंडिविजुअल के पास क्या होगा कि एक एक्स क्रोमोसोम होगा और दूसरा इसके पास कोई क्रोमोसोम नहीं होगा। इसके अंदर सिर्फ एक अकेला एक्स क्रोमोसोम होगा इसके सोमेटिक सेल के अंदर, जबकि आप फीमेल के अंदर देखेंगे तो उसके अंदर दो क्रोमोसोम होंगे, दोनों एक्स एक्स क्रोमोसोम मौजूद होंगे। तो ये होता है पैटर्न। अब जब गैमीट बनेंगे तो मेल के जो गैमीट्स होंगे उनके अंदर दो टाइप के गैमीट बनेंगे, एक होगा ऐसा गैमीट जिसके अंदर एक्स मौजूद होगा और एक ऐसा गैमीट होगा जिसके अंदर कुछ भी नहीं होगा, यानी कि ना एक्स क्रोमोसोम होगा, यानी कि सेक्स क्रोमोसोम ज़ीरो होगा इस गैमीट के अंदर। तो ये आपके पास गैमीट कहलाता है नलो गैमीट। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे भी लिखी हैं कि अब अगर आप प्रोटीनियर बग को देखें तो ये भी एक ऑर्गेनिज्म है जिसके अंदर ये पाया जाता है। तो इसके अंदर भी सेम मेल और फीमेल जो है वो मौजूद होते हैं। जैसे कि मेल के अंदर इसके पास सिर्फ एक सेक्स क्रोमोसोम होता है और इसको हम लिखते हैं इस तरह से, एक एक्स है और एक ज़ीरो है। सिर्फ एक अकेला एक्स है, इसीलिए हम इसको एक साथ में ज़ीरो भी लगा देते हैं ताकि पता चले कि इसके अंदर के एक क्रोमोसोम जो है वो क्या है, डेफिशिएंट है, एक क्रोमोसोम कम है बाकी फीमेल से। तो this sex is X chromosome and other sex chromosome is missing entirely in male. तो इसके अंदर सिर्फ सेक्स क्रोमोसोम के अंदर सिर्फ एक क्रोमोसोम है जो कि है एक्स क्रोमोसोम और दूसरा क्रोमोसोम इसके अंदर इंटायरली मिसिंग है, यानी कि इसके अंदर मौजूद नहीं है। और यहाँ पर प्रोटीनियर बग के अंदर मेल जो होगा वो क्या होगा, हेटेरोगैमेटिक होगा, और हेटेरोगैमेटिक का मतलब है कि वही सेक्स डिटर्मिनेटर होगा। अगर यहाँ से आप देखें कि अगर हम यहाँ पे छोटा सा क्रॉस करें कि ये आपके पास है मेल और ये आपके पास है फीमेल। मेल के अंदर दो टाइप के गैमीट प्रोड्यूस होंगे, एक होगा एक्स वाला गैमीट और दूसरा होगा ज़ीरो वाला गैमीट, यानी कि ऐसा गैमीट जिसके पास कोई क्रोमोसोम मौजूद नहीं होगा। इस गैमीट को हम कहते हैं नलो गैमीट, यानी कि कुछ ऐस, एक ऐसा गैमीट जिसके पास कोई सेक्स क्रोमोसोम नहीं है, विदाउट एनी सेक्स क्रोमोसोम। तो the gamete without any sex chromosome is called nulligamete, और ये नलो गैमीट जो है वो मेल की तरफा प्रोड्यूस होगा। फीमेल यहाँ पर फिर से वही दो दोनों जो है जितने भी क्रोम बनाएगी एग्स या फिर जितने भी गैमीट्स बनेंगे वो सारे क्या होंगे, एक्स क्रोमोसोम वाले होंगे। तो अब इस गैमीट को कौन सा स्पर्म जो है वो फर्टिलाइज़ करता है, कौन सा गैमीट, मेल गैमीट कौन सा इसको फर्टिलाइज़ करता है, इस पर डिपेंड करता है उसका सेक्स, इंडिविजुअल का ऑफस्प्रिंग का सेक्स उस पर डिपेंड करेगा। तो आप देखें दो टाइप के आपके पास गैमीट हैं, एक है नलो गैमीट और एक है एक्स वाला गैमीट। अगर ये एक्स वाला गैमीट इसको फर्टिलाइज़ करेगा तो एक्स एक्स यानी कि एक फीमेल प्रोड्यूस होगी, और अगर ये नलो गैमीट इसको फर्टिलाइज़ करेगा तो यहाँ पे क्या होगा, एक्स ज़ीरो या फिर ये आपके पास एक मेल प्रोड्यूस होगा। तो इस तरह से आप इसका सेक्स जो है वो डिटरमाइन कर सकते हैं कि मेल प्रोड्यूस होगा या फिर फीमेल प्रोड्यूस होगा। और यहाँ पर मेल जो है वो क्या है, सेक्स डिटर्मिनेटर है, क्योंकि यही हिट्रोगैमेटिक है और यही दो टाइप के गैमीट प्रोड्यूस कर रहा है। जो भी हिट्रोगैमेटिक होता है स्पीशी के अंदर वही सेक्स उस पर ही डिपेंड करता है। तो sex of the offspring depends on the kind of sperm that fertilize the ovum. जिस काइंड का स्पर्म ओवम को फर्टिलाइज करेगा उसी टाइप का इंडिविजुअल वहाँ पर प्रोड्यूस होगा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर सेम लिखी हुई हैं, आप यहाँ से पढ़ लीजिएगा। अब आप यहाँ पे इसको देखें तो ये आपके पास क्या है, ये मेल है और ये फीमेल है। मेल के अंदर क्या है, यहाँ पर 22 क्रोमोसोम है। अब देखें इस स्पीशी के अंदर 46 क्रोमोसोम नहीं होते, इस स्पीशी के अंदर जो है वो टोटल 24 क्रोमोसोम होते हैं, यानी कि यहाँ पर जो 12 क्रोमोसोम होंगे वो क्या है, 12 पेयर होंगे क्रोमोसोम के। तो अब इस स्पीशी के अंदर 22 प्लस एक्स क्रोमोसोम है मेल के अंदर, क्योंकि एक क्रोमोसोम मिसिंग है, यानी कि मेल के अंदर टोटल 23 क्रोमोसोम है, जबकि फीमेल के अंदर 22 ऑटोसोम्स हैं प्लस 2 जो है वो एक्स एक्स क्रोमोसोम है, तो सेक्स क्रोमोसोम इसके पास 2 मौजूद है, तो टोटल 24 क्रोमोसोम होंगे। तो एक क्रोमोसोम, कंप्लीट क्रोमोसोम का डिफरेंस आ रहा है मेल और फीमेल के अंदर। तो ये कुछ चीज़ें हैं इसके अंदर। ग्रॉस होपर और प्रोटीनियर बग, ये दो एग्जाम्पल इसके याद रखने हैं, एक्स एक्स और एक्स ज़ीरो टाइप के। तो अब हम आते हैं जेड जेड और जेड डब्ल्यू टाइप, जो कि कुछ ऑर्गेनिज्म बर्ड्स के अंदर, मॉथ के अंदर और ये बटरफ्लाइज के अंदर जो है ये इस टाइप का जो है वो प्रोड्यूस होता है, इस टाइप का पैटर्न मौजूद होता है। ये पैटर्न जो है वो थोड़ा सा चेंज है उन पैटर्न से। यहाँ पर जो है होमोगैमेटिक वो होगा मेल और हेटेरोगैमेटिक वो होगी फीमेल, यानी कि अब तक हमने जितने भी देखे थे, जितने भी पैटर्न देखे थे उनके उनके उनमें जो है मेल क्या था, मेल हेटेरोगैमेटिक था, यानी कि मेल दो टाइप के स्पर्म प्रोड्यूस कर रहा था। लेकिन अब यहाँ पर क्या होगा कि मेल जो है वो एक ही टाइप के स्पर्म प्रोड्यूस करेगा, जबकि एक जो होंगे यानी कि फीमेल गैमेट्स जो होंगे वो सारे डिफरेंट होंगे, वो दो टाइप के फीमेल गैमेट्स प्रोड्यूस होंगे। तो अब यहाँ पर जो सेक्स डिपेंड करेगा वो फीमेल पे करेगा, और यहाँ पर हम इसको देखते भी हैं कि किस तरह से ये होगा। अब यहाँ पर जो बर्ड्स के अंदर, बटरफ्लाइज के अंदर जो है पैटर्न है, इसको देखें, इसको हम कहते हैं Z Z Z W type. ये भी सेम एक्स एक्स और एक्स वाई टाइप की तरह है, लेकिन इसके अंदर जो जेड जेड जो है ये मेल को रिप्रेजेंट कर रहा है, जबकि जेड डब्ल्यू जो है ये फीमेल को रिप्रेजेंट कर रहा है। यहाँ पर ये जो है थोड़ा सा अपोजिट है उससे, इसीलिए इसको जेड से जो है वो एक्सप्रेस किया गया है। अब ये जो है जे सीलर ने 1914 के अंदर डिस्कवर किया था, और ये उसका रिवर्स है, एक्स एक्स और एक्स वाई पैटर्न का रिवर्स है, इसीलिए यहाँ पर जेड सिंबल का जो है यूज़ किया गया। अब इसमें क्या है कि जो जेड जेड है जिसके अंदर दोनों सेम टाइप के क्रोमोसोम हैं, ये आपके पास पहले तो हमारे पास एक्स एक्स क्या थी, फीमेल थी, लेकिन अब ये जेड जेड जो है ये मेल होगा। और यहाँ पर जो फीमेल होगी वो क्या होगी, वो जेड डब्ल्यू होगी। और यहाँ पर कोई ऐसा एग प्रोड्यूस होगा जिसके अंदर जेड क्रोमोसोम है और कोई ऐसा एग प्रोड्यूस होगा जिसके अंदर जेड सॉरी डब्ल्यू क्रोमोसोम है। तो अब ये दो टाइप के क्रोमोसोम वाले जो गैमीट हैं, दो टाइप के गैमीट ये कौन प्रोड्यूस कर रहा है, ये फीमेल प्रोड्यूस कर रही है और मेल जो है वो सारे एक ही टाइप के जो है गैमीट प्रोड्यूस करेगा। अब यहाँ पे डिपेंड करता है कि ये स्पर्म जो है वो किस टाइप के एग को फर्टिलाइज़ करता है। अगर ये स्पर्म डब्ल्यू वाले एग को फर्टिलाइज़ करता है तो यहाँ पर जेड डब्ल्यू वाली एक फीमेल प्रोड्यूस होगी, और अगर ये स्पर्म जेड वाला स्पर्म जो है ये इस जेड वाले गैमीट को फर्टिलाइज़ करेगा तो फिर जेड जेड ये एक मेल प्रोड्यूस होगा। तो यहाँ पर फिर से चांस क्या है मेल और फीमेल प्रोड्यूस होने का, फिफ्टी परसेंट चांस है। हर बार हमेशा हमारे पास जो सेक्स होता है वो डिटरमाइन होता है और उसके अंदर जो चांस होता है मेल या फीमेल को प्रोड्यूस करने का वो फिफ्टी परसेंट होता है। तो वही बातें यहाँ पे लिखी हैं कि ये क्या है, यहाँ पर जो फीमेल है वो हेटेरोगैमेटिक है और she contain heterozygous gamete. इसमें जो heterozygous gamete sorry heterozygous chromosome वो किस इसके ऊपर मौजूद हैं, वो फीमेल के अंदर मौजूद हैं। और यहाँ पर फीमेल दो टाइप के एग प्रोड्यूस करेगी, एक जेड कंटेनिंग गैमीट और दूसरा जो होगा वो डब्ल्यू कंटेनिंग सेक्स क्रोमोसोम वाला गैमीट होगा। और ये दोनों इक्वल पोर्शन के अंदर जितने ही एक्स जितने भी जेड वाले गैमीट बनेंगे, जितने भी जेड वाले एग बनेंगे, उतने ही डब्ल्यू वाले एग जो है वो प्रोड्यूस होंगे। दो टाइप के एग यहाँ पर फीमेल प्रोड्यूस करेगी। और उसके बाद यहाँ पर मेल जो होगा वो सारे जितने भी स्पर्म प्रोड्यूस करेगा या जितने भी गैमीट प्रोड्यूस करेगा वो सारे जेड क्रोमोसोम वाले होंगे। और यहाँ पर जो Sex Determination है वो डिपेंड किस पे कर रही है, वो यहाँ पर ओवम पे डिपेंड कर रही है, यानी कि फीमेल पे यहाँ पर सेक्स डिटरमिन कर रही है। फीमेल यहाँ पर हेटेरोगैमेटिक है, इसका मतलब है फीमेल ही यहाँ पर सेक्स डिटर्मिनेटर है। तो अब यहाँ पर male baby will produce and the W carrying egg is fertilize with the sperm. अगर डब्ल्यू वाला स्पर्म जो है वो फर्टिलाइज होता है तो फिर क्या होगा कि जेड डब्ल्यू प्रोड्यूस होगा और ये क्या है, एक फीमेल है। जबकि अगर जेड वाला जो है ये स्पर्म अगर जेड वाला गैमीट अगर फर्टिलाइज होता है तो फिर क्या होगा कि जेड जेड वाला एक ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस होगा और ये एक मेल होगा, क्योंकि स्पर्म के अंदर यहाँ पर हमेशा एक जेड क्रोमोसोम मौजूद होगा। और क्योंकि जो मेल है, मेल के पास कौन सा पैटर्न है, यहाँ पर मेल के पास जो क्रोमोसोम है वो दोनों जेड जेड हैं, तो जितने भी स्पर्म होंगे उनके पास सिर्फ जेड क्रोमोसोम मौजूद होगा। तो स्पर्म एक ही टाइप के होंगे और जो एग हैं वो डिफरेंट टाइप के मौजूद होंगे। अब ये आपको यहाँ पे दिखाया गया है। ये अब देखें मेल है, मेल के अंदर क्या है कि जेड जेड है, जबकि यहाँ पर फीमेल के अंदर जेड डब्ल्यू क्रोमोसोम मौजूद हैं। अब यहाँ से एग जो होंगे वो दो टाइप्स के होंगे, एक है जेड वाला, एक है डब्ल्यू वाला एग। तो अब अगर ये जेड वाला, क्योंकि स्पर्म सारे जेड वाले होंगे, तो फिर अगर ये जेड वाला अगर फर्टिलाइज होगा, जेड वाला अगर एग फर्टिलाइज होगा तो फिर क्या होगा कि जेड और जेड, ये आपके पास एक जेड जेड वाला मेल प्रोड्यूस होगा। अगर ये दूसरा स्पर्म इस जेड वाले को फर्टिलाइज करेगा तो फिर भी हमारे पास जेड जेड मेल प्रोड्यूस होगा। तो अगर ये स्पर्म इस एग को फर्टिलाइज करेगा तो फिर यहाँ पर जेड डब्ल्यू वाला एक जो है फीमेल प्रोड्यूस होगी, और अगर ये वाला भी इस, इसको फर्टिलाइज करेगा तो भी हम हमारे पास एक फीमेल प्रोड्यूस होगी। तो ये हमारे पास जो रेशो होगा, आप देखें टू रेशो जो टू है मतलब कि वन रेशो वन, अगर हम टू का टेबल लगाएं तो इसका रेशो फिर से क्या निकलेगा, मेल और फीमेल का रेशो वन रेशो वन होगा, यानी कि फिफ्टी परसेंट जो होगा वो मेल प्रोड्यूस होंगे और fifty percent female, same ratio होगा हमारे पास उसका। अब हम नेक्स्ट वीडियो में जो है वो सेक्स लिंकेज को डिस्कस करेंगे, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसको ज़रूर देखिएगा नेक्स्ट हमारी वीडियो। अब जेनेटिक प्रॉब्लम्स यहाँ पे जो आपको दिए हुए हैं ये बहुत ही सिंपल हैं। पेडिग्री क्या होता है? पेडिग्री एक ऐसा चार्ट होता है, एक आप ऐसा ग्राफ बनाते हैं जिसके अंदर आप सिंबल्स का यूज़ करते हैं और सिंबल के अंदर आप क्रॉस दिखाते हैं दो इंडिविजुअल्स का, और वहाँ पर मेल या फीमेल को आप डिफरेंट सिंबल से जो है शो करते हैं। पेडिग्री जो है अब इसके अंदर फीमेल के लिए जो है वो ये सर्कल यूज़ होता है, जबकि मेल के लिए एक जो है स्क्वायर यूज़ होता है। तो अब हम कहेंगे कि ये क्या है, ये स्क्वायर वाला जो है ये एक मेल है, जबकि सर्कल वाला एक फीमेल है। तो अब ये मेल और फीमेल का अगर यहाँ पर क्रॉस होगा तो फिर यहाँ पर देखें इसके अंदर से क्या प्रोड्यूस होगा, एक यहाँ पर जो है वो फिर से एक फीमेल और एक अगर यहाँ पर मेल प्रोड्यूस होगी। तो अब यहाँ पर फिर से अगर हम इस मेल का किसी और फीमेल से क्रॉस करवा देंगे तो यहाँ पर फिर से एक मेल और एक फीमेल प्रोड्यूस होगी। तो इस तरह से आप जो है वो तीन जनरेशन बना सकते हैं, ये एक जनरेशन, ये दूसरी जनरेशन, ये तीसरी जनरेशन, तीन यहाँ पर जनरेशन जो बन चुकी हैं। इसमें देखें कितने मेल हैं और कितने फीमेल हैं। तो यहाँ पर जो ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस हुए हैं उसके अंदर तीन जो है वो क्या हैं, फीमेल हैं और दो मेल हैं। तो ये कुछ इस तरह से रेशियो आप निकाल सकते हैं। ये हमने एक मेल जो है ये कोई कहाँ से दूसरी से लिया है, तो इसीलिए यहाँ पर दो ये जो है ऑफस्प्रिंग ये दो फीमेल हैं और दो मेल हैं। तो ये यहाँ पर ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस होंगे, यानी कि रेशियो दोनों का क्या होगा, सेम होगा। अब एक मॉथ जो है वो फोर बेबीज़ को प्रोड्यूस करता है और आगे हमारे नेक्स्ट जनरेशन के अंदर एक पेडिग्री हमें डेवलप करना, तो ये चार बेबीज़ हैं तो इनके अंदर कितने जो है वो नेक्स्ट जनरेशन के अंदर कितने मेल और फीमेल प्रोड्यूस होंगे। तो अब ये चार जो हैं इनके अंदर देखें दो क्या होंगे, दो मेल होंगे और दो फीमेल होंगे। तो अगर हम इनका क्रॉस करवा दें तो आपके पास जो है वो कितने प्रोड्यूस होंगे, दो जो है वो मेल प्रोड्यूस होंगे, दो जो है वो फीमेल प्रोड्यूस होंगे। तो फिर से हमारे पास चार होंगे जिसके अंदर दो मेल और दो फीमेल प्रोड्यूस होंगे। रेशियो फिर भी हमारे पास वन रेशियो वन होगा, यानी कि फिफ्टी परसेंट होगा। तो ये इसको आप कुछ इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं खुद से। नेक्स्ट वीडियो में हम सेक्स लिंकेज को डिस्कस करेंगे। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।